बॉस, ये बात आपको शायद बहुत कम लोग बोलेंगे, लेकिन इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में सबसे अंडररेटेड है मराठी सिनेमा। बॉलीवुड में अक्सर बहुत सारी मराठी मूवीज को रीमेक करके रिलीज किया जाता है और तारीफ भी मिलती है, तालियां भी बजती हैं। लेकिन ओरिजिनल फिल्म का क्या, उसको क्रेडिट कब मिलेगा? अब मांगने से कुछ मिलता तो कब का मिल जाता, छीनना पड़ेगा ना गुरु, और शुरुआत हो गई है। अभी पिछले साल आखिरी महीने तेईस दिसंबर को रिलीज हुई थी फिल्म सर्कस, जिसका हाल कितना बुरा था वो शायद पूरी दुनिया के लिए कोई सीक्रेट नहीं है। बट उससे भी बड़ा शौक, शौक बोलिए या फिर जादू करिश्मा, कुछ भी बोलिए, वो हुआ सर्कस के एक हफ्ते बाद, जिसपे किसी का ध्यान ही नहीं गया। तीस दिसंबर को एक मराठी फिल्म रिलीज होती है ved नाम से। लिमिटेड स्क्रीन थी इसलिए फिल्म से ज्यादा एक्सपेक्टेशंस भी नहीं रखी गई थी, लेकिन इस फिल्म ने कुछ ऐसा कारनामा कर दिया है कि दो हज़ार तेईस की शुरुआत पूरी तरह मराठी फिल्म इंडस्ट्री के नाम लिखी जा रही है। एक्चुअली में ved के रिव्यूज कुछ खास नहीं गए हैं, पब्लिक की तरफ से मिक्स रिस्पॉन्स मिला है, फिल्म एकदम एवरेज टाइप की है ऐसा बोला जा रहा है। स्पेशली Genelia की एक्टिंग को काफी क्रिटिसाइज किया गया है, जबकि Riteish Deshmukh का डायरेक्शन कुछ खास पसंद नहीं आया है लोगों को। और तो और ved कोई ओरिजिनल फिल्म नहीं है, ये फेमस तेलुगु फिल्म मजिली का मराठी रीमेक है। इन शॉर्ट कॉपी डुप्लीकेट माल कुछ भी बोल सकते हो। लेकिन कमाल की बात यह है कि इन सारे रिव्यूज का असर फिल्म पे एकदम जीरो है और जो collection बाहर निकल रहा है थिएटर से, बॉस वो हिस्ट्री बना सकता है। देखो, आपको अच्छे से पता है कि रोहित शेट्टी की फिल्म सर्कस का बजट सौ करोड़ के आसपास था और वहां स्टार्स की गिनती खत्म नहीं हो रही थी। फिर भी फिल्म का टोटल collection मुश्किल से तीस करोड़ क्रॉस कर पाया है आज की डेट में। पब्लिक ने टोटल इग्नोर मार दिया उसको। और उससे भी जरूरी चीज ये सुनिए कि फिल्म को तीन हजार स्क्रीन पे रिलीज किया गया था, जो काफी बड़ा नंबर माना जाता है। अब आता है कहानी में असली ट्विस्ट। ved को रिलीज किया गया है सिर्फ और सिर्फ ढाई सौ स्क्रीन पे पूरे इंडिया में, मतलब सर्कस की स्क्रीन के दस परसेंट से भी कम। लेकिन फिल्म का collection ऑलरेडी बीस करोड़ क्रॉस कर चुका है अपने फर्स्ट वीक में और गिनती अभी रुकी नहीं है, कमाई चालू है एकदम फुल स्पीड में। आज के टाइम में जब दृश्यम box office पे चालीस पचास लाख का collection कर रही है, ठीक उतना ही सर्कस ने भी कमाया है लास्ट थर्सडे को। वहां पे ved का collection ढाई करोड़ के आसपास आ रहा है, वो भी बिना किसी गिरावट के लगातार तीन चार दिन से। इस स्पीड से चलता रहा तो नट सम्राट, जो ऑल टाइम मराठी मूवीज में नंबर दो पे है, box office collection of चालीस करोड़ के साथ उसको पीछे करके हिस्ट्री बना सकती है। और सबसे हैरान करने वाली बात, ved का बजट सिर्फ और सिर्फ पंद्रह करोड़ है, प्लस प्रमोशन वगैरह पर ज्यादा खर्चा नहीं किया गया किसी बॉलीवुड फिल्म की तरह, इसीलिए प्रॉफिट निकालना आसान होगा। बॉस, मुझे पता है ये बीस करोड़ सुनकर आपको कुछ ज्यादा मजा नहीं आया होगा, लेकिन ढाई सौ स्क्रीन से कंपेयर करोगे तो सच में ये किसी जादू से कम नहीं है। इस collection से एक बात तो पक्की है, बॉलीवुड को अब सिर्फ साउथ सिनेमा से कम्पीट नहीं करना है, फ्यूचर में मराठी सिनेमा का कंटेंट भी पब्लिक को थिएटर तक खींच सकता है। ज्यादा चौंकिएगा मत अगर दो हज़ार तेईस में आपको पैन इंडिया मूवीज की लिस्ट में किसी मराठी फिल्म का नाम देखने को मिल जाए, because content is the king. अब सब कुछ डिपेंड करता है pathaan के ऊपर, जिसको आने में अभी ऑलमोस्ट तीन हफ्ते बाकी हैं। वो डूब गई तो बॉस बॉलीवुड का दो हज़ार तेईस शुरू होने से पहले खत्म भी हो सकता है। वैसे आपने ved देखी है क्या? कैसी लगी आपको वो फिल्म? क्या सच में ये फिल्म चालीस करोड़ क्रॉस करके हिस्ट्री बना सकती है? फटाफट बताओ अपना reaction. बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.